वेलकम, भारत के विविद और संस्कृतिक भूमी में, अनेक शिक्षन संस्थान उतक्रिष्टा की रोश्नी में चमकते हैं, जो विभिन विश्यों में विश्वस्तरिय शिक्षा और अनुसंधान के अफसर प्रदान करते हैं। इन से बाहर, दस विश्व विद्यालय ग्यान और नवाचार के स्तम के रूप में उभरते हैं, जो हजारों उत्साही छात्रों और विद्वानों के बुद्धिमानी के विकास को प्रोचसाहित करते हैं। इंजीनियरिंग और प्रोध्योगी की से लेकर मेडिकल विज्यान, सामाजिक विज्यान से कला और डिजाइन तक हर विश्य के लिए ये संस्थान अपनी प्रतिष्ठा कमाई है। उनकी उची शिक्षन स्तर और अनुसंधानिय प्रयासों के कारण, ये देश के शीर्ष शिक्षन संस्थानों में गिने जाते हैं। 10 विश्विद्यालेयों की प्रतिभा को गले लगाने के लिए तयार है। वन इंडियन इंस्टिट ऑफ टेक्नॉलजी, IIT, बॉमबे, इंजीनियरिंग और प्रोध्योगी की, IIT बॉमबे भारत में अग्रणी इंजीनियरिंग संस्थानों में से एक है। ये विभिन इंजीनियरिंग विश्यों में सनातक, सनातकोत्तर और डॉक्तरल पार्ट्यक्रमों की पेशकश करता है। इसकी मजबूट शेक्शनिक पार्ट्यक्रम और अनुसंधान सुविधाओं के लिए प्रसिध होने के कारण, ये देश के शीर्श इंजीनियरिंग संस्थानों में निरंतर रैंकिंग में शामिल होता है। IIT Bombay में प्रवेश प्राप्त करने के लिए आपको उच्चतम प्रतिसपर्धी सहुख प्रवेश परीक्षा, जेई, उन्नत को सफलता पूर्वक पास करना होगा। J.E. उन्नत के लिए पहले J.E. मुख्य परीक्षा में अत्यदिक अच्छे अंग प्राप्त करना आवश्यक है, जो J.E. उन्नत को सफलता पूर्वक पास करने के बाद, आप IIT Bombay में विभिन सनातक और सनातक उत्तर इंजीनियरिंग पार्ट्यक्रमों में प्रवेश के लि लिए जाना जाता है, ये विभिन विज्ञान विश्यों में कार्यक्रम पेश करता है और विशेश रूप से एरोस्पेस, कम्प्यूटर विज्ञान और सामगरी विज्ञान के क्षेत्र में अपने अनुसंधान के परिनामों के लिए प्रसिध है, आई-ाई-स-सी बैंगल इनके graduate aptitude test, gate, या राष्ट्रिय पात्रता परिक्षा, net, जैसे राष्ट्रिय स्तर की प्रवेश परिक्षाओं को उत्तीर्ण करना होगा, 3. All India Institute of Medical Sciences, AIMS, Delhi Medical और स्वास्थ्य विज्ञान, AIMS भारत में शीर्ष चिकित्सा संस्थान और अनुसंधान के इंद्र है, यह उच्च गुनवत्ता वाली चिकित्सा शिक्षा और स्वास्थ्य सेवाह प्रदान करने के लिए प्रसिध है, AIMS दिल्ली देश में 6 स्वायत AIMS संस्थानों में से एक है, AIMS अपने सनातक, AIMBBS, कार्यक्रम में प्रवेश के लिए AIMS प्रवेश परीक्षा आयोजित करता है, सनातक उत्तर और डॉक्टरल पार्ट्यक्रमों के लिए AIMS अलग-अलग प्रवेश परीक्षाएं आयोज प्रवेश सामान्य प्रवेश परीक्षा, कैट, पर आधारित होता है, कैट को उच्च प्रतिशत के साथ पास करना, साथ ही मजबूत अकादमिक रिकॉर्ड और चैन प्रक्रिया में प्रदर्शन, जिसमें लिखित क्षम्ता परीक्षा, समूँ चर्चा और व्यक्तिगत साक्षात कार शामिल हो सकते हैं, आपके चैन होने की अफसरों को बढ़ाता है. 5. University of Delhi आपको प्रवेश परिक्षाओं में उपस्थित होने या एक मेरिट आधारित चैन प्रक्रिया का सामना करने की आवश्यक्ता हो सकती है, जो कोर्स और विभाग पर निर्भर करता है. 6. National Law School of India University, NLSIU, Bangalore कानून NLSIU भारत में कानूनी शिक्षा के प्रमुक शिक्षा संस्थानों में से एक है. ये कानून में सनातक और सनातकोत्तर पाठ्यक्रम प्रदान करता है और देश में कुछ उतक्रिष्ट कानूनी व्यावसाईकों को निर्मित करने के लिए प्रसिद है. NLSIU अपने सनातक और सनातकोत्तर कानूनी कार्यक्रमों के लिए एक स्वयम योग्यता परीक्षा जिसे Common Law Admission Test, CLAT, कहते हैं, का आयोजन करता है CLAT को उच्च रैंक के साथ पास करना NLSIU में प्रवेश के लिए आवश्यक है 7. Delhi School of Economics, University of Delhi वानिज्य और अर्ख्षास्त्र, Delhi School of Economics अपने अर्ख्षास्त्र और वानिज्य में पार्थयक्रमों के लिए प्रसिद है ये सनातकोत्तर स्तर पर पार्थयक्रम प्रदान करता है और अपने शोध और शेक्षी की योगदानों के लिए उच्चा आधर्निया है दिल्ली स्कूल और अर्ख्षास्त्र और वानिज्य में विभिन सनातकोत्तर कार्यक्रम प्रदान करता है इन पार्थयक्रमों में प्रवेश प्रवेश परिक्षाओं जैसे दिल्ली विश्विद्यालय प्रवेश परिक्षा, डी यूईटी या योग्यता आधारित चैन के द्वारा होता है जो कोर्स पर निर्भर करता है 8. National Institute of Design, NID, एहमदाबाद, कला और डिजाइन, NIT एक उतक्रिष डिजाइन संस्थान है जो विभिन डिजाइन विश्यों में सनातक और सनातकोत्तर कार्यक्रम प्रदान करता है ये डिजाइन शिक्षा में रचनात मक्ता और नवाचार को प्रोथसाहित करने के लिए प्रसिद है NIT डिजाइन प्रोग्रामों में प्रवेश के लिए डिजाइन एप्टर्ट्यूट परीक्षा, DAT, का आयोजन करता है चैन प्रक्रिया में एक स्टूडियो टेस्ट और व्यक्तिगत साक्षातकार भी शामिल होता है 9 इंडियन अग्रिकल्चरल रिसर्च इंस्टिटूट, IARI, डेली क्रिशी और वन्यजीवन, IARI भारत में एक प्रमुक क्रिशी अनुसंधान संस्थान है ये क्रिशी, उद्यानिकी, और विन्यजीवन से संबंधित विभिन क्षेत्रों में शोध करता है और शिक्षा प्रदान करता है IARI में सनातकोत्तर और डॉक्टरल पार्ट्यक्रमों के लिए प्रवेश भारतिय क्रिशी अनुसंधान परिशद, ICAR, All India and Transpareakša for Admission, AIA, के माध्यम से होता है 10 Tata Institute of Fundamental Research, TIFR, मुंबाई विग्यान और शोध, TIFR एक शोध संस्थान है जो मूल विग्यान और गनित के लिए समर्पित है ये विग्यानिक शोध और उन्नत अधिरेन कार्यक्रमों में अपने महत्वपूर्ण योगदानों के लिए प्रसिध है TIFR में PhD प्रोग्राम्स के लिए प्रवेश पाने के लिए आपको Tata Institute of Fundamental Research National Entrance Test, TIFR NET, को पास करना होगा चैन प्रक्रिया में साक्षातकार और विशे विशेश लिखित परिक्षाय भी शामिल होती है इस ज्यानवर्धक वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर यह सामगरी आपको पसंद आई और आप और भी मनोहर खोजों को देखने की इच्छा रखते हैं तो क्रिपया हमारे YouTube चैनल Mindful Discoveries को सब्सक्राइब करें हमारे साथ जुडिये ग्यान, नवाचार और शिक्षा के समुद्र में और गहराई से खोज कर एक उज्वल भविश्य की और बढ़ें हम वहां आपसे मिलने की उम्मीद करते हैं थैंक्स फर वाचिंग